राक्षस्नों के गुरु शुक्राचार्य को भगवान शीव के आश्चिरवाद से मृत संजिवनी विद्या का ज्यान मिल गया था। अब युद में जो भी राक्षस मर जाते शुक्राचार्यों ने फिर से जीवित कर देते। देवताओं के लिए बहुत बड़ी समस्या बन गई थी। क्या उपाई किया जाए। पड़न हो जाएगा। युजना बनाने लगे एक दिन राक्षसों ने कच को पकड़ कर उसका वध कर दिया। देवियानी ने जब यह जाना तो उसने रो रोकर पिता से कच को पुनर जीवित करने की आचना की। शुक्राचर्य देवियानी का कच के प्रति प्रेम समझ गए। हार कर उन्होंने कच को जीवित कर दिया। अब तो राक्षस क्रोधित हो गए। उन्होंने सोचा की जो भी हो कच को रास्ते से हटाना ही होगा। उन्होंने तीसरी बार कच को मार डाला। इस बार राक्षसों ने चला की की राक्षसों ने कच को मार कर उसके शरीर का जला कर राह को एक पेय में मिला कर गुरु शुक्राचार्य को ही पिला दिया। लाक्षसों ने सोचा चलो अब तो छुटी हो गई कच की लेकिन देव्यानी ने जब कच को नहीं पाया तो वो समझ गई की क्या हुआ होगा देव्यानी ने पुनह अपने पिता शुक्राचार्य से कच को जीवित करने के लिए कहा किन्तु शुक्राचार्य संकत में पढ़ ग गया, किन्तो गुरू की मृत्यू हो गई, तब देव्यानी ने कच से अपने पिता और उसके गुरू को पुनर जीवित करने का नुरोध किया, कच ने सुक्राचारिये को पुनर जीवित कर दिया, इसके पस्चाद देव्यानी ने कच के समक्ष विवाह का प्रस्ताव रखा, जिसे कच ने अस्विकार कर दिया उसने अपने उद्देश्य के बारे में उसे बताया और ये भी कहा कि मैं गुरु की पेट से निकला हूँ अतह वो मेरे पिता और तुम मेरी बेहन समान हो अतह मैं तुमसे विवाह नहीं कर सकता ये सुनकर उसने कच को श्राब दिया कि वो कभी भी इम्रित संजिवनी का परयोग नहीं कर पाएगा इस पर कच ने भी उसे श्राब दिया कि वो जिस किसी से भी विवाह करेगी उसका चरित्र गिर जाएगा इस घटना के बाद दिन बितने लगे दिन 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 देवियानी राजकुमारी-शरमिषटा के साüt्र करने के लिए गई जहां उसने भूल वश राजकुमारी के वस्तर पहन लिए यह देख शरर्मिषठा क्रोधी थो उसका अपमान कर यह काती है कि उसके पिता इस राज ये के सेवक हैं और वो एक सेवक की पुत्री होकर राजकुमारी के वस्त्र कैसे धारन कर सकती है शर्मिष्ठा राजा पुष्वर्मा की पुत्री थी शुक्राचारिये ब्रिश्परवा के सलाहकार थे अपने इस अपमान पर देवयानी रूष्ट होकर कुछ नहीं कह पाई अपने कपड़ो में देवयानी को देखकर उसकी सुन्दरता देखकर राजकुमारी ने क्रोध में आकर उसे कुवे में धाकेल दिया देवयानी कुवे से अवाज लगाने लगी तभी वहां से गुजर रहे राजा आयाती ने उसे हाथ पकड़ कर बाहर निकाला राजा आयाती और देवयान नहीं पहुची तो शुक्राचारे उसे खोचते हुए उसके पास पहुचे उसके गंदे कपड़े देख और उसके चोट को देख कर वा बहुत दुखी हुए उसके पूछने पर और उसने सब बताया और कहा कि वह तब तक घर नहीं जाएगी जब तक कि शर्मिष्ठा उसकी डासी नहीं बन जाती राजा वृषपरवार श्रमिष्ठा भलीभाती जानते थे शुक्राचारे की बिना उनके राजय का विनास हो जाएगा इस वज़ह से श्रमिष्ठा ने उसकी दास्ता श्विकार कर रहने लगी एक दिन राजा आयाती और देव्यानी की पुन्ह मुल तो पहले ही राजा से प्रभावित थी, एक दिन उसने राजा से कहा कि वो एक राजकुमारी है, वो उनसे विवाह करने में कोई तुरूटी नजर नहीं आती। राजा भी यहीं चाहते थे, किन्तु शुक्राचारे के बैसे आगे नहीं बढ़ पा रहे थे, किन्तु शर्मिष्ठा के हिम्मत रूप देखकर स्वैम को रोक नहीं पाए और दोनों ने गंधर्व विवाहरा चालिया, इधर देवियानी ने दो पुत्रों यदू और तुर् राजा को एक ब्रिध और कमजोर व्यक्ति बना दिया, देवियानी ने जब यह देखा कि उसको स्वामी इस दैनी आवस्था में है, तो उसने अपनी पिता से श्राप वापस लेने को कहा, किन्तु उसकी पिता ने कहा ऐसा नहीं हो सकता, किन्तु यदि उसका कोई पुत्र पुरू से अपना यवन दे दे तो वह पुना यवन पहले जैसा हो जाएगा, यह जानकर उसने अपने सभी पूत्रों से याचना की परन्तु किसी ने भी उसकी याचना स्विकार नहीं की, उसके सबसे छोटे पुत्र पुरू ने कहा, कि वह अपना यवन देने के लिए त यही तो पूरू ने कहा पिता जी आप कुछ और दिन इसका उपयोग कर सकते हैं मुझे विरिजदा वस्ता में कोई तकलीफ नहीं है यह सुन राजा यायाती लजजी थो गए और समझ गए कि यह कभी ना मिटने वाली पीपासा है राजा याती ने अपने पूत्र पूरू की महांता को देख कर उसे ही अपने राज्य का उत्राधी कारी घूशित किया और स्वैम देवियानी और सर्मिष्ठा के साथ पानप्रस्त को चले गए उनके पांचों पूत्रों ने पांच महांदाजियों का निर्मान किया यदू यवन मलेच भोज और कुरू वन्ष